कुंभ राशि, अचानक से जीवन में अंधेरा छा जाएगा, किसी का भी साथ नहीं मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, जय भोलेनाथ। दोस्तों आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, 22 और 23 जनवरी ये दो दिन आपके जीवन में किस तरह से रहेंगे, हर एक बात विस्तार से जानेंगे। इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों अब आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां खुशियां आने वाली हैं, लेकिन इसके बीच कुछ अंधेरा भी आपके जीवन में आ सकता है। जीवन के हर एक मुश्किल घड़ी में आपको मित्रों का सहयोग मिलने वाला है। कर्म क्षेत्र से जुड़े लोगों को कार्यालय में कुछ नया काम करने को मिल सकता है। साथ ही प्रतिष्ठित कार्य में सफलता मिलने से मन में प्रसन्नता रहेगी। व्यापार से जुड़े लोगों को कानूनी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। थोड़ा धैर्य से काम लीजिए। किसी भी विवाद में पड़ने से पहले पहलू पर गौर से विचार करें। आपके पास अपनी सेहत और लोग से जुड़ी चीजों को सुधारने के लिए पर्याप्त समय होगा। घर से बाहर बड़ों का आशीर्वाद लेकर निकलेगा, इससे आपको धन लाभ हो सकता है। रिश्तेदारों की यहाँ छोटी यात्रा आपके भागदौड़ भरे दिन में आराम और सुकून देने वाली साबित हो सकती है। सामान्य राशिफल की बात करें तो विद्यार्थी वर्ग को अपने किसी विषय पर गंभीरता से विचार करने के लिए दिन अच्छा है। जो भी विषय आपको हार्ड लगता है, किसी विषय के बारे में आपको कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं है या फिर कुछ दिमाग में घुसता नहीं है, तो उस विषय को लेकर आज के दिन आप थोड़ा अभ्यास ज़्यादा कर सकते हैं या फिर अपने टीचर से मिलने जा सकते हैं और जो कुछ समझ में नहीं आ रहा है उनसे आप समझा ले सकते हैं। नौकरी में किसी भी तरह के बदलाव के लिए अपने मन को अभी से तैयार रखिएगा। स्थानांतरण की संभावना भी बनी हुई है। आपको दूसरे लोगों की मदद करनी पड़ सकती है। अपने साथियों से आपकी कोई लंबी बातचीत हो सकती है। मानसिक शांति के लिए किसी दान पुण्य के काम में सहभागिता करें। रुका हुआ धन मिलेगा और आर्थिक हालात में सुधार आएगा। सामाजिक गतिविधियां मजेदार रहेगी, लेकिन अपने रहस्य किसी के सामने उजागर ना करें। आपका महबूब आपको बड़ी खूबसूरती से कुछ खास करके चौंका सकता है। तो चलिए बात करते हैं कौन से बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में। आपके स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा, इसलिए स्वास्थ्य के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें। कार्यस्थल में कुछ लोग आपके खिलाफ षड्यंत्र रच सकते हैं। आपको अपने गुप्त शत्रुओं से बचकर रहना होगा। आप अपने अधूरे कार्य संपन्न करने की पूरी कोशिश भी करेंगे। बुरी संगति से बचकर रहे, अन्यथा मान सम्मान को ठेस पहुंच सकती है। माता पिता की सेहत को लेकर आप काफी चिंतित रहेंगे। आप में बहुत कुछ हासिल करने की क्षमता है, इसलिए अपने रास्ते में आने वाले सभी मौकों का मजा लें। दोस्तों आपका व्यक्तित्व ऐसा है कि ज़्यादा लोगों से मिलकर आप परेशान हो जाते हैं और फिर अपने लिए वक्त निकालने की कोशिश करने लग जाते हैं।
इस लिहाज से दिन आपके लिए बहुत ही उम्दा रहने वाला है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि अचानक से जीवन में अंधेरा छा जाएगा, विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, अचानक से आपके जीवन में कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है या फिर अचानक से ऐसी कुछ घटनाएं आपके जीवन में घट सकती हैं जिससे कि आपको ऐसा लग सकता है कि आपके जीवन में अब अंधेरा सा छा गया हो, या फिर कुछ ऐसी बुरी घटनाएं जैसे कि किसी का बीमार का पड़ना, या फिर कोई व्यक्ति पहले से बीमारी में है उसका कुछ देहांत का होना, या फिर अपने रिश्तेदारों में किसी का देहांत होना। साथ ही साथ जो लोग किसी बड़े बड़े व्यवसाय में हाथ डाले हैं, बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट किए हैं किसी व्यवसाय में, उनको जो कि अच्छी खासी सफलता ना मिलना या फिर नुकसान का होना, इस तरह की चीज़ें आपके जीवन में हो सकती हैं। इससे कि आपके आगे जो कि पूरा अंधेरा सा छाया हुआ आप महसूस करेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्तों, व्यापार और खरीद फरोख्त के लिए यह समय बिल्कुल उचित है। अपने काम को लेकर अभी आप पूरी तरह से सकारात्मक हैं। आपके पार्टनर्स और करीबी साथी आपका पूरा साथ देंगे। धन के लिए यह समय बेहतरीन नहीं है, नुकसान हो सकता है, इसलिए सावधान हर वक्त बरतिएगा। अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो आप और आपके सहकर्मी एक दूसरे के साथ अच्छा वक्त गुजारेंगे। ये आपके लिए अपने सहकर्मियों को और अच्छी तरह से जानने का एक अच्छा अवसर है। लेकिन फिर भी आप ये ना भूलें कि आप एक व्यावसायिक वातावरण में हैं और आपके व्यवहार से ही आपकी कुशलता निर्धारित होती है, इसलिए सभी के साथ अच्छे से पेश आए। अगर किसी को परखना है तो उसके साथ समय बिताए, उसके साथ बातचीत करते रहे, तभी आपको उस व्यक्ति के बारे में पता चल जाएगा। दोस्तों, लव राशिफल की बात करें तो व्यापार में लाभ आपके खुशनुमा जीवन को और भी रंगीन कर देगा। आप अपने रोमांटिक संबंधों में बदलाव महसूस करेंगे। ऐसे में अपने जीवन साथी की बात को ध्यान से सुनें और उन्हें समझने की कोशिश करें। अगर आप कहीं पर बाहर हैं और अपनी जीवन साथी की तरफ से कोई आपको फ़ोन कॉल्स आता है या फिर कुछ चीज़ें आपको घर को लाने के लिए कही जाती हैं, सबसे पहले उस चीज़ को आप खरीदिएगा और घर को लेकर जाएगा। वरना क्या हो सकता है कि छोटी सी चीज़ रहती है, बहुत ही कम दाम की रहती है, लेकिन अगर आप उसको भूल कर भी घर को जाएंगे तो वहाँ पर घर पर जो कि बड़ा विवाद हो सकता है। दोस्तों, विवाह या कोई नया रिश्ता भी आपके जीवन में दस्तक दे सकता है। आपको चारों तरफ से रोमांटिक संबंध के अवसर मिलेंगे, लेकिन आपको अपना पार्टनर चुनने से पहले अपनी प्राथमिकताओं के बारे में सोच लेना चाहिए ताकि भविष्य में कोई समस्या ना आए। कभी भी पार्टनर चुनते वक्त अपने भविष्य के बारे में ज़रूर सोचिएगा। क्या आप जो पार्टनर चुन रहे हैं उसकी वजह से आपके भविष्य में कोई प्रॉब्लम आ सकती है, इसका भी ज़रूर विचार कीजिएगा।
अगर आपका पहले से कोई संबंध है तो आप इसे अगले स्तर पर लेकर जा सकते हैं, घर वालों से बातचीत कर सकते हैं। अगर आप अपने इस लव लाइफ को जीवन साथी में कन्वर्ट करना चाहते हैं, यानी कि उनसे शादी करना चाहते हैं, तो उसके लिए अब भी समय अच्छा है, घर पर आप बातचीत कर सकते हैं। आपको पार्टनर फिलहाल आपको लेकर काफ़ी पॉजिटिव और अंतरंग अनुभव करेगा। अब आपकी प्रतिक्रिया से इस संबंध का आगे का रुख तय होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। अगर आपको ब्लड प्रेशर से संबंधित कोई परेशानी है तो आप पाएंगे कि आपकी यह परेशानी काफ़ी हद तक ठीक हो रही है। आप आसानी से अपना ध्यान कहीं एक जगह नहीं लगा पाते और इसलिए ऐसे लोगों की बहुत प्रशंसा करते हैं जो फोकस कर पाने की क्षमता रखते हैं। अब समय आ गया है कि आप भी यह विशेषता सीखकर अपने जीवन भी कार्यान्वित करें। दोस्तों, आपको किसी महत्वपूर्ण काम पर फोकस करने की जिम्मेदारी मिलेगी, इसे हाथ से ना जाने दें। जो भी जिम्मेदारी आपको दी जाती है उसे तय समय पर और अच्छी तरीके से पूरा करेगा, वरना बाद में आपको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। सुबह जल्द उठकर योग करने से आपको अच्छी खासी मदद मिलेगी, जिससे कि आपका मूड फ्रेश रहेगा और जो काम आपको दिया गया है उसे आप अच्छी जिम्मेदारी के साथ पूरा कर पाएंगे। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से आपका जो कि कुंभ राशिफल रहने वाला है। वीडियो में बताई गई जानकारी जो कि ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लीजिएगा। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं या इनका उपयोग भी करते हैं तो इससे पहले अपने नज़दीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करेगा। आप चाहे तो trending rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामूली सा बदलाव हो सकता है। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको इसी तरह राशिफल के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेगी, जिससे आप आने वाले दिनों के बारे में पहले से अनुमान लगा सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।